हरियाणा की हर अपडेट के लिए बेल आइकन दबाएँ और सब्सक्राइब करें STV HaryanaNews.
नमस्कार, एक नई सुबह के साथ एक बार फिर से आपका स्वागत है। Kismat Connection देख रहे हैं आप और अगले आधे घंटे में हम आपको बताएंगे कि आज आपका दिन कैसा रहने वाला है। साथ ही आपके जहन में आपके करियर से जुड़े हुए, आपके भविष्य से जुड़े हुए, आपकी पढ़ाई से जुड़े हुए जो भी सवाल हो आप हमसे पूछ सकते हैं। तो चलिए आगाज करते हैं Kismat Connection का। तो Kismat Connection में आज आपके सवालों का जवाब देने के लिए रोज की तरह हमारे साथ हैं मशहूर tarot card expert Ranjana Rana ji. Ranjana ji, बहुत स्वागत है आपका।
नमस्कार।
तो जैसा हम रोज शुरू करते हैं, आज के सुविचार के साथ आगाज करेंगे। आज का सुविचार क्या है?
आज का सुविचार है कि दो बातों की गिनती करना छोड़ देना चाहिए, अपने दुख और दूसरों के सुख। जिंदगी बहुत ही आसान हो जाएगी। हमेशा अपना जो मकसद है उस पे ही आप उसके हिसाब से चलते रहिए आगे, और फिर आप देखिए आपको जीवन में प्रसन्नता और सफलता अवश्य मिलेगी।
चलिए, तो अपना दुख और दूसरों का सुख गिनना छोड़ दीजिए, जीवन में आपको प्रसन्नता मिलती रहेगी। चलिए हम आगाज करते हैं एक नंबर वालों के साथ कि एक नंबर वालों के लिए आज दिन कैसा होने वाला है।
एक नंबर वालों के लिए हम देखते हैं इनका दिन बहुत ही बेहतर होने वाला है और हम ये देखते हैं कि जो ये सारा दिन है ये इनके हाथ में ही है, जैसे ये करना चाहे ये कर सकते हैं। और इनको हम यही सजेशन देते हैं कि फैमिली का सपोर्ट भी है, इसलिए फैमिली के लिए अगर आप कोई इंपॉर्टेंट डिसीजंस लेना चाहते हैं उनके फ्यूचर के लिए, तो आज का दिन आपके लिए बहुत ज़्यादा बेहतर रहेगा। बिजनेस के क्षेत्र में भी अगर आप कोई डिसीजन लेना चाहते हैं तो उसके लिए भी हम देखते हैं आपका दिन बहुत ही ज़्यादा फेवरेबल है। इसके साथ साथ अपने बड़े बुजुर्ग हैं उनका आशीर्वाद लेकर घर से निकलिए, आप देखिए आपका दिन बहुत ही ज़्यादा अच्छा निकलेगा। आपका रंग है सफ़ेद और आपका जो अंक है वो है नंबर दो।
चलिए, तो आज आपको करना है ये कि आज आपकी किस्मत आपको फैसले लेने की आजादी दे रही है। आपकी किस्मत यानी कि आज जो भी बिजनेस से जुड़े हुए, फैमिली से जुड़े हुए, लॉन्ग टर्म प्लान्स को लेकर जुड़े हुए जो भी फैसले आप करना चाह रहे थे काफी लंबे वक्त से, आज आपके सितारे आपको ये इशारा दे रहे हैं कि आज वो दिन है कि आप वो फैसले कर सकते हैं। दिनेश हमारे साथ एक कॉलर इस वक्त जुड़ गए। दिनेश जी, स्वागत है। अपना डेट ऑफ बर्थ बताइए।
बीस जुलाई उन्नीस सौ बानवे।
ठीक है, और आपका प्रश्न क्या है?
सर मेरे को जॉब के लिए पता करना है जॉब कब मिलेगी।
जॉब कब मिलेगी? आप सरकारी नौकरी के लिए कोशिश कर रहे हैं?
हाँ जी।
चलिए, जॉब के लिए जानना चाहते हैं दिनेश जी कि इनकी जॉब कब लगेगी।
देखिए दिनेश जी, हम ये देख रहे हैं कि थोड़ा सा ज़्यादा आपको मेहनत करनी पड़ेगी। सिचुएशन आपकी बहुत ज़्यादा फेवरेबल नहीं है क्योंकि आप बहुत जल्दी डिसीजन नहीं ले पाते हैं, बहुत ज़्यादा लोगों की बातों में आ जाते हैं और कभी कुछ कभी कुछ दिमाग में लाते हैं, जिस करके आप पूरा एक फोकस अपना जो आप करना चाहते हैं उस पर नहीं डाल पाते हैं। इसलिए आपको हम सजेशन देते हैं, एक तो सूर्य को जल देना शुरू कीजिए और गायत्री मंत्र का जाप रोज सुबह ग्यारह बार करिए सूर्य के सामने, और फिर आप देखिए आपको ज़रूर अच्छी नौकरी भी मिलेगी और सरकारी नौकरी मिलने के आपके बहुत अच्छे चांसेस हो जाएंगे। जैसे हमने कहा है इसको आप फॉलो कीजिए और बिना वजह लोगों की बातों में ना आइए। समझदार और मेहनती आप हैं, आपको सक्सेस अवश्य मिलेगी।
दिनेश जी, गुरु मंत्र यही है कि ज्यादा जोगी मठ उजाड़े, एक कहावत है, यानी कि बहुत लोगों की बात सुनकर कंफ्यूज्ड आपको नहीं होना। आप मेहनती हैं, आप मेहनत कर रहे हैं, आप स्मार्ट हैं, लेकिन बहुत ज्यादा लोगों की बात सुनकर कई बार आप कंफ्यूज हो जाते हैं और फैसला नहीं ले पाते हैं, या लेते हैं तो दूसरों के प्रभाव में आकर लेते हैं। तो ऐसा करने से आपको बचना है। दो नंबर वालों के लिए आज दिन कैसा होगा?
दो नंबर वालों के लिए हम देखते हैं स्वास्थ्य के लिहाज से इनका जो स्वास्थ्य है वो बिल्कुल भी ठीक नहीं लग रहा है और इसके साथ साथ हम ये भी देख रहे हैं कि इमोशनली भी बहुत ही ज़्यादा डाउन है और काफ़ी हद तक इनका जो स्वास्थ्य ठीक नहीं है वो इनकी नेगेटिव सोच से ही आ रहा है। तो इसलिए हम आपको सजेशन यही देते हैं कि पुरानी सोच आप बिल्कुल ख़त्म कीजिए, अंदर कॉन्फिडेंस लेके आइए। किसी भी व्यक्ति को इतनी इंपॉर्टेंस मत दीजिए ताकि उनकी बारे में सोचने से आपका स्वास्थ्य या आपका जीवन में प्रभाव उसका पड़े। अपने अंदर कॉन्फिडेंस लाइए और आज आराम से बैठ के एक सौ आठ बार ओम नमः शिवाय का जाप कीजिए और ज़रूर आज आप सूर्य को जल दे के घर से निकलिए, आपके काम भी अवश्य होंगे और आपका स्वास्थ्य में भी आपको लाभ मिलेगा।
चलिए, एक बात समझ लेनी है आपको कि नकारात्मक सोच जब तक रहेगी वो सोच आपको परेशान ही करेगी और आप पास्ट को छोड़ नहीं रहे हैं। आप ऐसे लोगों को अपने साथ बांध कर लेकर चल रहे हैं जिनकी वजह से आपको सिर्फ नकारात्मकता ही मिल रही है और उसका असर आपके स्वास्थ्य पर पड़ रहा है। तो अपने स्वास्थ्य का आपको रखना है खूब ख्याल। वैसे भी मौसम बदल रहा है और ये इमोशनली जो आप लो फील कर रहे हैं इसकी वजह से आप ज्यादा परेशान हो रहे हैं। अगले कॉलर सुनील इस वक्त हमारे साथ जुड़ गए हैं फोन लाइन पे। सुनील जी, स्वागत है आपका। डेट ऑफ बर्थ बताइए सर।
दस दस उन्नीस सौ चौरानवे।
दस दस उन्नीस सौ चौरानवे, ठीक है। अपना प्रश्न पूछिए।
मेरे जॉब के रिगार्डिंग पूछना था, जॉब नहीं लग रही मुझे।
जॉब नहीं लग रही है, सुनील जी की जॉब नहीं लग रही है, वो परेशान है।
सुनील जी, हम आपको बताना चाहते हैं कि जो रीज़न है आपकी जॉब नहीं लग रही है वो इसलिए है क्योंकि थोड़ा सा केतु ग्रह जो है उससे आपकी काम होते होते रुक जाते हैं, जिसके लिए हम आपको सजेशन देते हैं कि हर मंगलवार वाले दिन किसी भी अपंग को आप गुड़ से बनी हुई कोई भी चीज़ देना शुरू कर दीजिए। बहुत जल्द ये आपके काम होने लग जाएंगे, मगर ऐसा आपको ग्यारह मंगलवार अवश्य करना है और हनुमान मंदिर जाके आपको बैठ के आराम से बजरंग बाण का पाठ भी करना होगा। फिर आप देखिए आपकी धीरे धीरे जैसे ही आप करते चले जाएंगे आपकी जॉब अवश्य लग जाएगी। आपके भी हम देखते हैं नंबर एक है, आप बहुत एम्बिशियस भी हैं और आपको ज़रूर जॉब बहुत जल्द मिल जाएगी।
चलिए, तो जॉब मिल जाएगी। केतु ग्रह परेशान कर रहा है और उसका समाधान आपको रंजना जी ने बता दिया है। तीन नंबर वालों के लिए आज दिन कैसा होगा फटाफट जान लेते हैं।
तीन नंबर वालों के लिए हम देखते हैं हो सकता है इनका जो मनचाहा काम जो इन्होंने सोचा था आज करने को वो शायद पोस्टपोन हो जाए, मगर उसके लिए आपको हताश होने की ज़रूरत नहीं है। लोगों की फालतू बातों पे विश्वास ना करें, अपने अंदर हौसला लाएं। जो देरी हो रही है उसमें ही कोई ना कोई अच्छा ज़रूर होगा आपके लिए, इसलिए पूरे कॉन्फिडेंस रखिए और कल के लिए ये काम को आप पोस्टपोन कर दीजिए और फिर आप देखिए इसको जब आप कल जाकर करेंगे तो आपका काम ज़रूर हो जाएगा। और ये काम अगर आप साढ़े ग्यारह और साढ़े बारह के बीच में करेंगे उससे बहुत ज़्यादा आपके लिए बेहतर रहेगा। घर से निकलने से पहले थोड़ा सा गुड़ खा के निकलिए, फिर आप देखिए आपके कार्य सारे ज़रूर होंगे।
ठीक है, इनका लकी रंग और नंबर क्या है आज?
इनका रंग जो है वो है लाल और इनका जो अंक है वो है नंबर नौ।
चले, तो आज तीन नंबर वालों को हताश नहीं होना है, लेकिन ये भी ध्यान रखना है कि आपने जो सोच रखा था बहुत लंबे अरसे से, जो प्लान कर रखा था वो आज एग्जीक्यूट मत करिए। हो सकता हो तो उसको छोड़ दीजिए आज, और आज के दिन को बीत जाने दीजिए, कल उसको एग्जीक्यूट करेंगे तो ज्यादा बेहतर एग्जीक्यूट होगा, ज्यादा बेहतर तरीके से उस काम का फल मिलेगा आपको। तो आज हो सके तो थोड़ा रिलैक्स करिए, बहुत ज्यादा प्लान करके जो काम करने की कोशिश कर रहे हैं उसको छोड़ दीजिए आज, ये अच्छा रहेगा आपके लिए। चार नंबर वालों के लिए आज दिन कैसा होगा?
चार नंबर वालों के लिए हम देखते हैं अपने कार्य क्षेत्र में धीरे धीरे बहुत ही अच्छी उन्नति कर रहे हैं। भगवान का इनके ऊपर पूरा पूरा आशीर्वाद भी है और इनको पूरा सपोर्ट भी मिल रहा है। मगर हम इनको बताना चाहते हैं कि थोड़ा सा अपने लाइफ का बैलेंस आपका थोड़ा सा गड़बड़ा रहा है, जिस करके आपको ध्यान देना है कि कुछ समय अपने फैमिली और अपने बच्चों के साथ अवश्य बिताएं। आप अपनी नौकरी में बहुत आगे बढ़ रहे हैं, वो बहुत ही अच्छी बात है, मगर लाइफ का बैलेंस आपको अपने आप मेंटेन करना पड़ेगा और उसके लिए हम आपको अलर्ट कर देना चाहते हैं। उसके साथ साथ आपके स्वास्थ्य के लिए भी आपको बताना चाहते हैं, कोई ना कोई रक्त संबंधित प्रॉब्लम्स आपको आ सकती हैं, जिसके लिए आप थोड़ा सा अलर्ट हो जाइए, थोड़ा आप आराम विश्राम ज़रूर करना शुरू कीजिए। आपका रंग जो है वो है हरा और आपका जो अंक है वो है नंबर पाँच।
चलिए, जॉब, नौकरी, बिजनेस, काम मन लगाए करिए, बहुत अच्छा कर रहे हैं आप, बहुत अच्छी बात है। लेकिन साथ ही साथ आपको ये नहीं भूलना है कि एक बहुत महत्वपूर्ण पहलू जिंदगी में है, वो है परिवार, आपके अपने जिनके लिए आप इतनी मेहनत करते हैं, तो उनको छोड़कर आगे बढ़ने की कोशिश नहीं करनी है। आपको बैलेंस बनाकर रखना है। काम करिए, बहुत अच्छे से कर रहे हैं आप, बहुत अच्छी बात है, लेकिन परिवार के लोगों के लिए भी समय निकालिए। हो सकता है तो आज मौसम अच्छा है, आप घूमने का प्लान कर सकते हैं, मूवी देखने का प्लान कर सकते हैं, बाहर खाना खाने जा सकते हैं, कुछ भी प्लान करिए, लेकिन करिए जरूर। आज आपके लिए ये जरूरी है। पांच नंबर वालों के लिए दिन कैसा होगा आज?
पाँच नंबर वालों के लिए हम देखते हैं इनका दिन भी बहुत अच्छा है, मगर बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, बहुत कड़ी मेहनत। कई बारी ये मेहनत से घबरा जाते हैं, मगर हम इनको बताना चाहते हैं ये मेहनत इनके लिए बहुत ही ज़्यादा आगे चलकर रंग लाएगी, इसलिए मेहनत से मत घबराइए, आज पूरी मेहनत आप करते रहिएगा। इसके साथ साथ बहुत ज़रूरी है थोड़ा सा इंट्रोस्पेक्शन भी आप कीजिए, कहाँ आपकी गलतियाँ हैं, कहाँ दूसरों की हैं, क्या आपकी लाइफ का पूरा जायज़ा है, उसको लेना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। तो इसको आप लीजिए और साथ में आप ज़रूर सुबह दस मिनट बैठकर आराम से मेडिटेशन कीजिए। आप ओम का उच्चारण 21 बार कीजिए, उससे देखिए आपके मन की स्थिति भी ठीक होगी, आपके माइंड में क्लैरिटी आएगी और आप जो काम करेंगे उसमें आपको सफलता मिलेगी। आपका रंग है फिरोजी और आपका जो अंक है वो है नंबर चार। आज किसी भी गरीब को भर पेट खाना खिलाइए, उससे बहुत ज़्यादा आपके लिए शुभ रहेगा।
चलिए, तो पांच नंबर वालों, आप मेहनत तो करते हैं, लेकिन कई बार मेहनत करते करते आपका मन विचलित, विचलित हो जाता है और आप सोचते हैं कि इसका फल मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, लेकिन मेहनत का परिणाम हमेशा मिलता है और अच्छा मिलता है, उसमें वक्त जरूर लग सकता है। दूसरी बात और आपके लिए आज जो रंजना जी ने कही है वो ये कि हमेशा दूसरों की गलती नहीं होती है, कभी-कभी इंट्रोस्पेक्ट करना, आत्ममंथन, आत्मचिंतन करना जरूरी होता है। तो आज वक्त निकालिए अपने लिए और सोचिए कि जो आपके जीवन में चल रहा है वो क्यों चल रहा है, और दूसरों को दोष देना हमेशा सही नहीं होता। एक छोटा सा ब्रेक लेंगे, जल्द लौट रहे हैं। ब्रेक के बाद Kismat Connection में एक बार फिर से आपका स्वागत है। रंजना जी हमारे साथ बनी हुई हैं स्टूडियो में। रंजना जी, छह नंबर वालों के लिए आज दिन कैसा होने वाला है?
छह नंबर वालों के लिए आज का दिन बहुत ही ज़्यादा बेहतर रहने वाला है। अगर ये कोई भी अपने व्यापार में विस्तार करना चाहते हैं तो इनकी योजना आज ज़रूर सफल, सफल होगी।
और इनको एक सजेशन हम देना चाहते हैं, जो इनके घर में बड़े बुजुर्ग हैं उनकी आप मन की भावना समझें, उनके साथ थोड़ा सा समय आप ज़रूर व्यतीत करें और जो भी कार्य करें उनके आशीर्वाद से ही करें। फिर आप देखिए आपका जो भी कार्य होगा उसमें आपको बहुत ही ज़्यादा तरक्की मिलेगी। आज का रंग जो है वो आपका है ब्राउन एंड मजेंटा और आपका जो अंक है वो है नंबर सात। आप ज़रूर किसी अपंग को आज रंग बिरंगा कंबल अगर आप दे सकते हैं तो उससे बहुत ज़्यादा आपको लाभ मिलेगा।
चलिए, तो आज आपके काम तो बन रहे हैं और बहुत अच्छे से बन रहे हैं छह नंबर वालों, लेकिन साथ ही साथ आज जो आपके लिए गुरु मंत्र रंजना जी दे रही हैं वो ये कह रही हैं कि आप जब तक अपने घर में जो बड़े बुजुर्ग हैं उनके साथ वक्त बिताएंगे नहीं, कई बार वो अपने मन की बात कहते नहीं हैं, वो समझनी पड़ती है, तो आप उनको थोड़ा सा वक्त दें, उनके मन की भावना को समझे, हो सकता है और उनकी इच्छाएं बहुत छोटी छोटी होती हैं, उनको जरा समझिए, उनको पूरा करिए, तो आपका जो अच्छा हो रहा है काम वो और अच्छा हो सकता है। सात नंबर वालों की तरफ बढ़ते हैं, उनके लिए आज दिन कैसा होने वाला है?
सात नंबर वालों के लिए हम देखते हैं इनको पूरा सपोर्ट है अपने परिवारजनों का और हम इनको ये भी बताना चाहते हैं कि ये जितना भी परिश्रम आज तक कर रहे हैं उसका इनका परिश्रम सार्थक होगा एंड ज़रूर इनको आज तरक्की मिलने वाली है। जो विद्यार्थी हैं वो किसी अगर प्रतियोगिता के लिए तैयारी कर रहे हैं तो उस प्रतियोगिता में इनको सफलता अवश्य प्राप्त होगी। इसके साथ साथ हम आपको ये भी दिखा देख रहे हैं कि कहीं ना कहीं आप यात्रा करेंगे और वो यात्रा से जो भी आप कार्य करने जा रहे हों उसमें आपको सफलता अवश्य मिलेगी। आपका रंग भी बहुत ही सुंदर है, वो है गुलाबी रंग और आपका जो अंक है वो है नंबर छः। आज थोड़ा चावल का आप दान करेंगे, उससे आपको बहुत ज़्यादा लाभ मिलेगा।
चलिए, तो सात नंबर वालों आपके लिए भी दिन अच्छा है, खास तौर से अगर आप यात्रा कर रहे हैं, जिस मकसद से यात्रा कर रहे हैं, अगर आप बिजनेस टूर पे जा रहे हैं या कहीं कुछ और मकसद से जा रहे हैं तो यात्रा सफल होती आपकी नजर आ रही है। लेकिन जो छोटा सा उपाय बताया आपको रंजना जी ने, वो आपको जरूर ध्यान रखना है और वो पूरा करेंगे तो यात्रा और ज्यादा सुखद और ज्यादा सफल हो जाएगी। आठ नंबर वालों की तरफ रुख कर लेते हैं।
आठ नंबर वालों के लिए हम देखते हैं आज का दिन थोड़ा सा इमोशनली डिस्टर्ब दिख रहा है। काफ़ी दिन से थोड़ी सी घरेलू मिसअंडरस्टैंडिंग चल रही है, मगर आज का दिन ऐसा है कि आप अपने मन की बात कह सकते हैं और जो भी इतने दिन से घरेलू विवाद चल रहा है उसको आज आपके हाथ में है, उसको कैसे आप ख़त्म करें और फिर से एक ही बारी घर में उसी तरह का प्यार और खुशहाली लेकर आएं। इसके साथ साथ बहुत ज़रूरी है कि आज आप अपने संतान के साथ थोड़ा समय व्यतीत करें, वो क्या आगे करना चाहते हैं, कैसे करना चाहते हैं, उसको समझने की आज आप ज़रूर कोशिश कीजिए और अपने घर का वातावरण एक तरह पहले एक दफ़ा पहले की तरह सुख में अवश्य कर लीजिए। इसके साथ साथ बहुत ज़रूरी है कि आज आप थोड़ा गरम मसाले का दान कीजिए, इससे बहुत ज़्यादा आपको लाभ मिलने वाला है। आपका रंग है ग्रे और आपका जो अंक है वो है नंबर चार।
हम्म तो आठ नंबर वालों आपने तरक्की करते करते आगे बढ़ते बढ़ते जिंदगी की जो रेस दौड़ रहे हैं उसमें कहीं ना कहीं परिवार पीछे छूट सा गया है और ख़ास तौर से आपके जो बच्चे हैं उनके साथ आज आपको थोड़ा सा टाइम बिताना है, परिवार के साथ टाइम बिताना है और समझने की कोशिश करनी कि उनके मन में है क्या, दरअसल वो करना क्या चाहते हैं, उनके प्लान्स क्या हैं और उसके उनके प्लान्स का आप हिस्सा कैसे हो सकते हैं। अगर उनके प्लान्स का आप हिस्सा बन जाते हैं तो उनके लिए खुशियां वापस आएंगी, आपकी इन्वॉल्वमेंट बढ़ जाएगी और आपको भी लगेगा कि घर का माहौल पहले की तरह हो गया है। नौ नंबर वालों के लिए आज दिन कैसा होगा?
नौ नंबर वालों के लिए हम देखते हैं बहुत ही अच्छा दिन है। जो घर की लेडीज़ हैं, जो लेडीज़ इन जनरल हैं, उनके लिए आज का दिन बहुत ही ज़्यादा फेवरेबल रहने वाला है। खाली उनको ये हम अलर्ट करना चाहते हैं कि जल्दबाजी में कोई भी फैसला ना लें। ज़रूरी है कि थोड़ा सहनशीलता अपने कार्य में, अपने व्यवहार में लेकर आएं, ताकि जो भी ये आज करें उसमें इनको पूरा पूरा सक्सेस मिल सके। आज का दिन जितनी भी लेडीज़ हैं उनके लिए बहुत ही ज़्यादा फेवरेबल दिन है और अगर आज आप थोड़ा सा खीर का दान करेंगी उससे और भी ज़्यादा आपके लिए सक्सेसफुल हो जाएगा। आपका रंग है पीला और आपका जो अंक है वो है नंबर तीन।
चलिए, तो नौ नंबर है अगर आप और आप लेडी हैं तो आज आप हमेशा वैसे बिग बॉस होती ही हैं लेडीज, आज आप सुपर बिग बॉस हैं, लेकिन आपको ध्यान ये रखना है कि बिग बॉस बनने के चक्कर में बहुत ज्यादा धौंस नहीं जमानी है, आपको थोड़ा सा सतर्क रहना है और खीर का दान आप करें, खीर, खीर का दान आप करिए और अपने घर वालों का रखिए बहुत ख्याल। रंजना जी, जाते जाते एक प्रश्न, क्योंकि मौसम बदल रहा है, इस मौसम में बहुत तरह की बीमारियां और बहुत तरह की एलर्जीज वगैरह परेशानी लोगों को होती है, तो ऐसे क्या नुस्खे आजमाएं, क्या करें जो लोग आसानी से कर भी सकते हो और उसका फायदा भी उनको मिले?
जी, बहुत छोटे छोटे नुस्खे होते हैं जिनको हमें अपनाना चाहिए। ज़रूरी ये है कि एक सरसों का तेल लीजिए, उसको आज रात को सोने से पहले अपने नाक के आसपास और अपनी नाभि के अंदर अगर आप डालेंगे, उससे अगर आपकी त्वचा में जो रूखापन आ रहा है वो खत्म हो जाएगा। इसके अलावा अपने पलंग के नीचे भी अगर आप एक सरसों के तेल की कटोरी रख लेंगे, उससे भी बहुत ज़्यादा आपको लाभ मिलेगा। इसके अलावा बहुत ज़रूरी है कि अजवाइन डालकर पानी में उबाल लें और उसकी अगर आप भाप लें, उससे अगर आपका अस्थमा है वो सब ठीक हो जाएगा। सुबह उठते ही अगर एक चुटकी हल्दी डाल के अगर आप जल पिएंगे, उससे बहुत ज़्यादा लाभ मिलेगा, क्योंकि हल्दी जो है वो एक एंटीसेप्टिक होती है। घर से जब भी निकलें थोड़ा सा गुड़ खा के निकलें, ताकि जो भी आसपास का प्रदूषित वातावरण है वो सारा उसको सोख कर ले और आपको इसकी हेल्प मिल जाए। सारा दिन भी अगर आप पानी पी रहे हैं तो उसमें भी अगर आप तुलसी डालकर पिएंगे तो उससे आप देखेंगे आपके शरीर में स्फूर्ति जैसे पहले की थी वैसे ही आपकी बनी रहेगी।
चलिए, तो रंजना जी ने बहुत सारे छोटे छोटे टिप्स आपको बताए हैं और उनका करना है आपको विचार उन पर करना है और बहुत आसान ये टिप्स हैं, बहुत मुश्किल नहीं है फॉलो करना, लेकिन इससे इस मौसम में आपको जरूर इम्यूनिटी आपकी बढ़ जाएगी। रंजना जी बहुत शुक्रिया आपने वक्त दिया, आप स्टूडियो में आए। तो Kismat Connection में आज के लिए इतना ही, लेकिन जैसा मैं रोज कहता हूं आपको मुस्कुराते रहना है, खुश रहना है, पॉजिटिविटी अपने आप आपके आसपास नजर आने लगेगी। फिलहाल इतना ही, इजाजत दीजिए, नमस्कार।